भारत की झीलें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूं झील क्या होते हैं। तो झील वह स्थिर भाग है जो चारों तरफ से स्थल खंडों से घिरा होता है और झील की दूसरी विशेषता उसका अस्थायित्व है। आप लोग फिगर में देख सकते हैं, ये झील चारों तरफ से स्थल खंडों से घिरा होता है और इसका सबसे दूसरा खासियत क्या होता है, ये अस्थायित्व होता है। तो चलिए अब हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं और जानते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, एशिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? आप लोग क्वेश्चन देख सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा वुलर झील। ये एशिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? आप लोग फोटो देख सकते हैं लोकटक झील का। तो आंसर हो जाएगा मणिपुर। ये मणिपुर राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा लैगून झील चिल्का किस राज्य में स्थित है? आप लोग क्वेश्चन देख सकते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ए, उड़ीसा। ये उड़ीसा राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, झीलों का शहर कौन सा है? किसे झीलों का शहर कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा Udaipur, the lake city Udaipur. अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं लोनार झील का। तो ये महाराष्ट्र में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुखना झील कहाँ स्थित है? ये सुखना झील का फोटो है और ये चंडीगढ़ में स्थित है। अगला क्वेश्चन, भृगु झील किस राज्य में स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं। तो ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वेरीनाग झील कहाँ स्थित है? तो आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं, ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शेषनाग झील कहाँ स्थित है? आप लोग फोटो देख सकते हैं इसका। तो शेषनाग झील आंसर हो जाएगा ए, जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गंगाबाल झील कहाँ स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं और गंगाबाल झील जम्मू कश्मीर में स्थित है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, भीमताल झील किस राज्य में स्थित है? आप लोग फोटो देख सकते हैं, तो ये उत्तराखंड में स्थित है। आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नागिन झील कहाँ स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं और ये नागिन झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राकासताल झील किस राज्य में स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा उत्तराखंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वूलर झील कहाँ स्थित है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, खुरपा ताल झील किस राज्य में स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं, ये उत्तराखंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वेमनाड झील किस राज्य में स्थित है? तो ये केरल राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नागार्जुन सागर झील किस राज्य में स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं और ये तेलंगाना राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हुसैन सागर झील किस राज्य में स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं और ये भी तेलंगाना राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेरियार झील किस राज्य में स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा केरल, ये केरल में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? आर्टिफिशियल लेक कौन सी है? तो आपका आंसर हो जाएगा गोविंद बल्लभ पंत झील, ये भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? का बहुत ज़्यादा ये खारा जो है झील है, इसका नाम है सांभर झील और ये राजस्थान में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में विशालतम लैगून निम्न में से कौन सा है? आप लोग फोटो देख ही रहे हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा चिल्का झील, ये विशालतम लैगून जो है लैगून झील है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक कृत्रिम झील है? यानी जो चारों दिए गए हैं इनमें से कौन सा जो है कृत्रिम झील है? तो आपका आंसर हो जाएगा कोडाईकनाल, ये जो कि तमिलनाडु में है, ये एक कृत्रिम झील है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? ये चारों दिए हैं, इनमें से कौन सा जो है पश्चिमी तट पर स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा अष्टमुदी झील, ये पश्चिमी तट पे स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जिला भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा नैनीताल, लेक डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रसिद्ध पिछौला झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं और ये राजस्थान राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेटरनोस्टर झीलें कौन सी होती हैं?
जो पैटरनोस्टर झीलें कौन सी होती हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा हिमनद सीढ़ियों पर बनी झीलें जो ऊपर से नीचे की तरफ बहती हैं तो जगह जगह पे पानी जो रुक जाता है भारी मात्रा में, उसे ही पैटरनोस्टर झीलें कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोडाईकनाल झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कुमारकोम पक्षी अभ्यारण्य किस झील के पूर्वी तट पर स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा वेम्बनाड झील, जो कि केरल में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंचार झील कहाँ स्थित है? ये अंचार झील है, ये कहाँ स्थित है? तो ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चपनाला झील कहाँ स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा असम, ये असम में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कौन सी क्रेटर झील है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं और इसका नाम है लोनार झील, ये क्रेटर झील है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बर्फ से ढकी घेपन झील किस राज्य में स्थित है? ये बर्फ से पूरा ढका हुआ है, आप लोग फोटो देख सकते हैं, बिल्कुल सफेद सफेद दिख रहा है, तो ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? ये कोलेरू झील है और ये किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश राज्य में ये स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेंगोंग झील कहाँ स्थित है? जो पेंगोंग झील है ये कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा लद्दाख, ये लद्दाख में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजसमंद झील किस राज्य में स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा राजस्थान, ये राजसमंद झील राजस्थान में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, औलिक ट्रैफिक झील की एक विशेषता क्या है? जो औलिक ट्रैफिक झील है उसकी विशेषता क्या है? तो इसका विशेषता है पोषक तत्वों का निम्न स्तर, इनमें थोड़ा सा पोषक तत्व भी पाए जाते हैं जिसकी वजह से ये हरे हरे दिखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सबसे बड़ी अलवण झील कौन सी है जिसमें कोई भी लवण नहीं पाया जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा वुलर झील। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फूलहर झील किस राज्य में स्थित है? देखिए वुलर और फूलर में आपको ध्यान रखना है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। फूलर झील कहाँ स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संदर्भ में डीडवाना, कुचामन, सरगोल और खाट किनके नाम हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा लवण झील, जो लवण झील होते हैं उनके ये नाम हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा वुलर झील। आप लोग जरा हमें कमेंट करके बताइए कि ये किस राज्य में स्थित है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी झील भारत के दो राज्यों आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की साझेदारी वाली झील है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यह है पुलिकट झील, ये दो राज्यों की साझेदारी वाली झील है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गजनेर झील किस राज्य में स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा राजस्थान। गजनेर झील कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं। तो ये अष्टमुदी झील है, ये पश्चिमी तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान जो विश्व में इकलौता तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, यह किस झील का एक अभिन्न हिस्सा है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं, ये तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। तो आपका आंसर हो जाएगा लोकटक झील, ये इसका एक अभिन्न हिस्सा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केरल के लैगून क्षेत्र को क्या कहा जाता है? जो लैगून क्षेत्र होता है उसे क्या कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा कयाल, इसे कयाल कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस झील को रहस्यमय झील के नाम से जाना जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा रूपकुंड झील, ये रहस्यमय झील के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नक्की झील किस राज्य में स्थित है? आप लोग इसका फोटो देख सकते हैं। तो ये राजस्थान राज्य में स्थित है नक्की द्वीप, नक्की झील। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चिल्का झील किस तट पर स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा उत्तरी सरकार तट पे ये स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की सबसे लंबी झील का क्या नाम है? जो सबसे लंबी झील है भारत का, तो उसका नाम है वेमनाथ झील। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित चोलामू झील कहाँ स्थित है? यह भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित है, इसका नाम है चोलामू। ये कहाँ स्थित है? तो ये सिक्किम में स्थित है, सिक्किम राज्य में। तो इस तरीके से आज के वीडियो में हम लोगों ने भारत की झीलों से जुड़े हुए लगभग 50 क्वेश्चन देखे और जाने, वो भी फिगर के माध्यम से। इसके अगले पार्ट में हम लोग इसी टॉपिक से जुड़े हुए आगे के क्वेश्चन देखेंगे और जानेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें और इसे अपने दोस्तों में शेयर करें, और जो लोग इस चैनल पर नए हैं इसे सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि जब अगला वीडियो आए तो सबसे पहले आपको मिल सके। आज के सेशन को हम यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं भारत की झील के दूसरे पार्ट में। धन्यवाद।